हेलो एवरीवन, मैं आतिफा काजी एक बार फिर से लेकर हाजिर हूं आपका पसंदीदा Audio article प्रोग्राम। तो आज हम बात करेंगे कानूनी लैंगिक समानता में और कितने वर्ष। ये आर्टिकल द हिंदू में छपी खबर India scores 74.4 in World Bank index on life cycle of working women के सारांश पर आधारित है। इस आर्टिकल में टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल है और साथ ही ये सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो के सामाजिक न्याय खंड से जुड़ा हुआ है। तो चलिए आर्टिकल की शुरुआत करते हैं। जब भी हमारा सामना असमानता शब्द से होता है तो हमारे जहन में कई तस्वीरें उभरती हैं, जैसे जाति, लैंगिक, आय, अवसर आदि के धरातल पर हमें असमानताओं का ख्याल आता है। लेकिन हमारे समाज में जिस असमानता पर सबसे ज्यादा बात होती है वो है लैंगिक असमानता। विश्व बैंक की एक हालिया रिपोर्ट भी इसी तरफ इशारा कर रही है। रिपोर्ट के मुताबिक कामकाजी उम्र की करीब 2.4 अरब महिलाओं को समान आर्थिक मौके नहीं मिलते हैं और 178 देशों में ऐसी कानूनी अड़चनें हैं जो महिलाओं को अपना पूरा आर्थिक योगदान देने से रोक देती हैं। Women Business and the Law 2022 नामक इस रिपोर्ट में कहा गया है कि 86 देशों में महिलाओं को नौकरी में कई तरह की बाधाओं का सामना करना पड़ता है और 95 देशों में महिलाओं को पुरुषों के बराबर आय नहीं मिलती है। इसके अलावा रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि सुधार की वर्तमान गति से हर जगह कानूनी लैंगिक समानता तक पहुंच प्राप्त करने में कम से कम 50 वर्ष लगेंगे। इस रिपोर्ट में भारत के लिए भी कोई अच्छी खबर नहीं है। भारत को निम्न मध्य आय वाले देश के रूप में वर्गीकृत किया गया है। भारत को 100 में से 74.4 अंक दिए गए हैं। हालांकि भारत का समग्र स्कोर दक्षिण एशिया के लिए क्षेत्रीय औसत से अधिक है, नेपाल से कम है। नेपाल 80.6 स्कोर के साथ पहले पायदान पर है। इसमें भारत को 74.4 अंक मिलने का मतलब ये है कि यहाँ महिलाओं को पुरुष की तुलना में कानूनी अधिकार 26% कम है। चूंकि ये रिपोर्ट गतिशीलता, वेतन और पेंशन जैसे आठ संकेतकों पर आधारित है, इसलिए असमानता कई तरह के सवाल खड़े करती है। सवाल है कि तमाम कानूनों और योजनाओं के बावजूद देश में कानूनी लैंगिक असमानता क्यों व्याप्त है। ये चिंता का विषय इसलिए भी है कि देश की आबादी में आधी भागीदारी महिलाओं की है और संविधान तथा विधि व्यवस्था में समानता को कायम रखने के लिए तमाम प्रावधान किए गए हैं, लेकिन लक्ष्यों की प्राप्ति में हम आगे बढ़ने की बजाय पिछड़ते जा रहे हैं।
लैंगिक असमानता जहां विकास की गति को प्रभावित करती है, वहीं भावी पीढ़ी की महिलाओं के प्रति असंवेदनशील भी बना रही है। ऐसे में सवाल उठता है कि इस खाई को पाटने के लिए क्या कुछ किए जाने की जरूरत है। इस पर आगे बढ़ें उससे पहले इस रिपोर्ट में भारत के संदर्भ में मुख्य बातों पर एक नजर डाल लेते हैं। गौरतलब है कि ये रिपोर्ट वार्षिक रिपोर्ट की श्रृंखला में नौवां संस्करण है, जो एक सौ नब्बे अर्थव्यवस्थाओं में महिलाओं के आर्थिक अवसर को प्रभावित करने वाले कानूनों और नियमों का विश्लेषण करती है। ये रिपोर्ट जिन आठ संकेतकों पर तैयार की गई है उनमें शामिल हैं गतिशीलता यानी आवागमन की स्वतंत्रता, कार्यस्थल, वेतन, विवाह, पेरेंटिंग, उद्यमिता, संपत्ति और पेंशन। रिपोर्ट के मुताबिक भारत को आवागमन की स्वतंत्रता, महिलाओं के रोजगार संबंधी निर्णयों और विवाह प्रतिबंधों से संबंधित कानूनों हेतु उचित स्कोर प्राप्त हुआ है। ये उचित इसलिए है क्योंकि इन तीनों ही संकेतकों में भारत को सौ फीसदी अंक मिले हैं, लेकिन वेतन में महज 20, पेरेंटिंग में 40, पेंशन में 75, उद्यमिता में 75 और संपत्ति में 80 अंक मिले हैं। इस संदर्भ में वेतन के मामले में भारत की स्थिति बेहद दयनीय बताई गई है। इस संकेतक में 100 के बरक्स भारत को महज 20 अंक ही मिले हैं। इससे स्थिति की दयनीयता का अंदाजा लगाया जा सकता है। रिपोर्ट में महिला अधिकारों के लिए जरूरी कानून के अभाव को इसकी वजह बताया गया है। अब इसके बाद सवाल उठता है कि भारत में महिलाओं को कम कानूनी अधिकार मिलने के आखिर कारण क्या हैं। दरअसल भारतीय कामकाजी महिलाओं के वेतन तथा पेंशन को प्रभावित करने वाले कानून, जैसे वेतन, पेंशन, विरासत और संपत्ति के अधिकारों को प्रभावित करने वाले कानून भारतीय पुरुषों के साथ महिलाओं को समानता प्रदान नहीं करते हैं। एक रिपोर्ट के अनुसार एक सौ तिरपन देशों में किए गए सर्वे में भारत एकमात्र ऐसा देश है जहां आर्थिक क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी का प्रतिशत राजनीतिक क्षेत्र से कम है। इस मामले में भारत एक सौ उनचासवें पायदान पर है। श्रमिक बाजार में भी महिलाओं की सक्रिय भागीदारी पुरुषों की तुलना में एक चौथाई ही है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जेंडर गैप रिपोर्ट 2022 में भारत 146 देशों में 135वें नंबर पर है। भारत में ऐसे कानून हैं जो महिलाओं को रात के समय पुरुषों की तरह काम करने से रोकते हैं। महाराष्ट्र दुकानें और प्रतिष्ठान रोजगार और सेवा की शर्तों का विनियमन अधिनियम 2017 की धारा 13, खनन अधिनियम उन्नीस सौ बावन की धारा 46 और कारखाना अधिनियम की धारा 27, 66 और 87 एक महिला की किसी कारखाने में पुरुषों की तरह काम करने की क्षमता को सीमित करते हैं। यही वजह है कि विश्व बैंक के लैंगिक बराबरी सूचकांक में भारत का स्कोर सिर्फ 25 है। जेंडर गैप रिपोर्ट 2022 के मुताबिक भारत में सिर्फ 2.8 फीसदी फर्मों में ही महिलाओं का मालिकाना हक है।
इस बात को हम यूं समझ सकते हैं कि दरअसल भारतीय समाज में महिलाओं के साथ भेदभाव की जड़ें बेहद गहरी हैं। प्रारंभ से ही समाज में महिलाओं को कमजोर वर्ग के रूप में देखा जाता रहा है। वो घर और समाज दोनों जगहों पर शोषण और भेदभाव से पीड़ित होती हैं। अगर गौर करें तो लैंगिक असमानता की जड़ें हमारी सामाजिक संरचना में ही निहित हैं और समाज की पितृसत्तात्मक व्यवस्था इसकी मूल वजह है। पितृसत्ता सामाजिक संरचना की ऐसी व्यवस्था है जिसमें पुरुष महिला पर अपना प्रभुत्व जमाता है, उसका दमन करता है और उसका शोषण करता है। महिलाओं का शोषण भारतीय समाज की सदियों पुरानी सांस्कृतिक परिघटना है। पितृसत्तात्मक व्यवस्था ने अपनी वैधता और स्वीकृति हमारे धार्मिक विश्वासों, चाहे वो हिंदू, मुस्लिम या किसी अन्य धर्म से ही क्यों ना हो, सबसे प्राप्त की है। इसके अलावा समाज में महिलाओं की निम्न स्थिति होने के कुछ कारणों में अत्यधिक गरीबी और शिक्षा की कमी भी है। अच्छी शिक्षा के अभाव में अधिकांश महिलाएं नौकरी के लिए आवश्यक कौशल की शर्तों को पूरा करने में सक्षम नहीं हो पाती। इसके अपने सामाजिक कारण तो हैं ही, साथ ही राजनीतिक व्यवस्था में व्याप्त महिला विरोधी मानसिकता लैंगिक समानता की राह में बड़ी बाधा है। हालांकि ये भी सच है कि पुरुषों के समान काम करने वाली महिलाओं के साथ भी वेतन में भेदभाव किया जाता है। ये लिंग के आधार पर असमानता का एक प्रमुख रूप बन गया है। चलिए सबके बाद जानते हैं कि देश के संविधान और कानून में लैंगिक समानता के लिए कौन-कौन से प्रावधान हैं। तो भारतीय संविधान ने अपनी प्रस्तावना में ही समानता और न्याय स्थापित करने की बात कही है। प्रस्तावना में हर व्यक्ति को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय और लक्ष्य की प्राप्ति के लिए अवसर की समानता की बात कही गई है। इसके अलावा संविधान के भाग तीन में कई मौलिक अधिकारों का जिक्र है जो लैंगिक समानता को स्थापित करने के लिए प्रतिबद्ध हैं। अनुच्छेद 14 से 18 तक में समानता के अधिकार निहित हैं जो लैंगिक या किसी अन्य आधार पर भी असमानता का निषेध करते हैं। ये प्रावधान बिना किसी भेदभाव के महिलाओं को भी समान अवसर प्रदान कराने को सुनिश्चित करते हैं। इसके अलावा स्वतंत्रता के अधिकार के तहत अनुच्छेद 21 भी लैंगिक समानता को निर्धारित करने जैसा है। दरअसल अनुच्छेद 21 पुरुषों के साथ साथ महिलाओं को भी जीवन तथा व्यक्तिगत स्वतंत्रता प्रदान कराता है। इसके अलावा अनुच्छेद 23 और 24 शोषण के विरुद्ध अधिकार की बात करते हैं और इसके तहत महिलाओं का भी शोषण से संरक्षण किया जाना है। इससे इतर राज्य के नीति निदेशक तत्व के तहत भी महिला अधिकारों और उनके संरक्षण की बात की गई है। अनुच्छेद उनतालीस डी में पुरुष और महिला दोनों को समान काम के लिए समान वेतन देने का प्रावधान किया गया है। इसके अलावा अनुच्छेद 42 में महिलाओं को मातृत्व सहायता देने की बात कही गई है, यानी जब कोई कामकाजी महिला गर्भावस्था में हो तो उसे विशेष सुविधाएं मुहैया कराई जानी चाहिए। इसी तरह अनुच्छेद 44 में समान नागरिक संहिता की चर्चा है। इसका मकसद समस्त भारतीयों को एक समान सिविल संहिता प्रदान कराना है। इसी तरह भारत की विधि व्यवस्था में भी महिलाओं का शोषण से संरक्षण के लिए कानून बनाया गया है।
इसी कड़ी में 1961 में दहेज निषेध अधिनियम लाया गया ताकि महिलाओं को शादी के बाद शोषण से बचाया जा सके। इसके अलावा अनैतिक व्यापार निरोधक अधिनियम 1986 के तहत महिलाओं के व्यापार से संरक्षण के प्रावधान किए गए हैं। इसी तरह कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न निवारण निषेध निदान अधिनियम 2013 भी अमल में है ताकि कामकाजी महिलाओं को यौन उत्पीड़न से बचाया जा सके। समान पारिश्रमिक अधिनियम 1976 के तहत भी लैंगिक समानता को कायम करने की कोशिश की गई है। चलिए अब लैंगिक समानता को लागू करने वाले प्रयासों को जान लेते हैं। तो भारत में लैंगिक असमानता की जड़ें गहरी जरूर हैं, लेकिन इसे दूर करने के लिए समय-समय पर सरकारें भी प्रयास करती रहती हैं। जैसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, सर्व शिक्षा अभियान शिक्षा के क्षेत्र में बालिकाओं को सशक्त करने के कुछ प्रयास हैं। महिलाओं को सामाजिक और आर्थिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए मनरेगा जैसे कार्यक्रम भी चलाए गए हैं। इन सब के अलावा लैंगिक समानता के लिए जेंडर बजटिंग की व्यवस्था की गई है। इसके तहत महिलाओं के कल्याण के लिए धन का आवंटन किया जाता है। दरअसल महिला सशक्तिकरण और शिशु कल्याण के लिए किए जाने वाले धन आवंटन के उल्लेख को जेंडर बजटिंग कहा जाता है। इसके जरिए सरकारी योजनाओं का लाभ महिलाओं तक पहुंचाया जाता है। महिलाओं के साथ होने वाले भेदभाव को खत्म करने और लैंगिक समानता को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने औपचारिक रूप से वित्तीय बजट में जेंडर रिस्पॉन्सिव बजटिंग यानी जीआरबी को अंगीकार किया। इसका मकसद राजकोषीय नीतियों के जरिए लिंग संबंधी चिंताओं का समाधान करना है। चलिए अब इन सब मुद्दों के बाद ये जान लेते हैं कि ऐसे में आगे की राह क्या हो सकती है। तो संवैधानिक कानून के बावजूद देश में महिलाओं को अब तक वो अधिकार नहीं मिले हैं जिनका इंतजार उन्हें सदियों से है। इस पितृसत्तात्मक समाज में महिलाओं के ऊपर घर से लेकर बाहर तक के काम का बोझ बना हुआ है, लेकिन जब बात काम की कीमत की आती है तो उनकी मेहनत को कानूनी और निजी तौर पर नजरअंदाज कर दिया जाता है। कामकाज में समान वेतन की बात करें तो इसके लिए भारत को समान गुणवत्ता के काम के लिए समान पारिश्रमिक अनिवार्य करना चाहिए। इसके अलावा महिलाओं को रात में काम करने की अनुमति नहीं है, इसलिए महिलाओं को रात्रि में काम करने की अनुमति मिले। साथ ही पुरुषों की भांति औद्योगिक स्तर पर नौकरियों में काम करने की अनुमति भी प्रदान करनी चाहिए। महिलाओं के वेतन को प्रभावित करने वाले कानून, बच्चों के जन्म के पश्चात महिलाओं के काम को प्रभावित करने वाले कानून, व्यवसाय शुरू करने और उन्हें चलाने वाली महिलाओं पर प्रतिबंध, संपत्ति और विरासत में लिंग भेद तथा महिलाओं की पेंशन को प्रभावित करने वाले कानून इत्यादि को लेकर महिलाओं के लिए वैधानिक समानता में सुधारों पर विचार करना चाहिए। शिक्षा के अवसर के मामले में भी भारत एक सौ तिरपन देशों की सूची में 112वें पायदान पर है। 2017-18 में भारत ने जीडीपी का महज 2.7 फीसदी शिक्षा पर खर्च किया था।
जबकि इसी दौरान ब्राजील में जीडीपी का छह प्रतिशत, भूटान में सात दशमलव शून्य पाँच, उज्बेकिस्तान में छह दशमलव चार एक प्रतिशत, यूके में पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत, केन्या में पाँच दशमलव दो चार प्रतिशत और नेपाल में पाँच दशमलव एक फ़ीसद शिक्षा पर खर्च किया गया। ज़ाहिर है, हमें शिक्षा के क्षेत्रों में अपने प्रयासों को बढ़ाने की ज़रूरत है। इसके अलावा राजनीतिक सशक्तिकरण की बात करें तो देश की आबादी में महिलाओं की आधी भागीदारी है, लेकिन इनको मिलने वाला हक अभी भी अधूरा है। एक रिपोर्ट के मुताबिक केवल 14 फ़ीसदी महिलाएँ संसद पहुँच पाती हैं, जबकि 23 फ़ीसदी महिलाएँ ही मंत्रिमंडल की भागीदार बन पाती हैं। रिपोर्ट कहती है कि राजनीतिक असमानताओं को दूर करने में लगभग पिचानवे साल लग जाएँगे। वहीं आर्थिक असमानता को दूर करने में दो सौ सत्तावन साल लगने का अनुमान लगाया गया है। विश्व बैंक की इस रिपोर्ट में कानूनी लैंगिक समानता तक पहुँच प्राप्त करने में कम से कम 50 वर्ष का अनुमान लगाया गया है। भले ही हम शिक्षा के क्षेत्र में सुधार कर रहे हैं, लेकिन महिलाओं के प्रति बढ़ती हिंसा, जबरन विवाह और स्वास्थ्य जैसी सेवाओं में होने वाला भेदभाव आज भी चुनौती बना हुआ है। विश्व आर्थिक फोरम के अनुसार इस असमानता को दूर करने के लिए ज़रूरी है कि समय के साथ उभरते हुए नए क्षेत्रों जैसे क्लाउड कंप्यूटिंग, इंजीनियरिंग, डेटा और कृत्रिम बुद्धिमत्ता में महिलाओं के प्रतिनिधित्व को बढ़ाया जाए तथा नई पीढ़ी को इससे जुड़ने के लिए प्रोत्साहित किया जाए। तो कुल मिलाकर बात यह है कि नीति निर्माताओं और अन्य हितधारकों को चाहिए कि वो ज़रूरी प्रक्रिया को तेज़ी से आगे बढ़ाएँ और आने वाले वर्षों में लैंगिक असमानता को दूर करने के लिए कड़ी कार्रवाई करें। समाज और परिवार का अभिन्न हिस्सा समझी जाने वाली महिलाओं से भेदभाव हमारी संस्कृति का दस्तूर रहा है। भारत एक नारी गौरव गरिमा वाले देश के रूप में जाना जाता है और इसमें कोई दो राय नहीं कि हमारी आध्यात्मिक मान्यताएँ महिलाओं को एक देवी के रूप में मानती हैं, लेकिन सच ये है कि हम उन्हें एक मानव के रूप में पहचानने में विफल रहे हैं। चलिए अब नोट कीजिए आज का सवाल। भारत में कानूनी प्रावधान के बावजूद घोर लैंगिक असमानता व्याप्त है, आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। तो आज के एपिसोड में इतना ही, मुलाकात होगी अगले एपिसोड में किसी और खास टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।